दोस्तों, आप लोगों ने अनिल कपूर की सुपरहिट फिल्म रिश्ते तो जरूर देखी होगी। इस फिल्म को दर्शकों ने काफी पसंद किया था। इस फिल्म में अनिल कपूर लीड रोल में नजर आए और इस फिल्म में शिल्पा शेट्टी और करिश्मा कपूर को भी देखा गया और इन तीनों का किरदार को दर्शकों ने भरपूर प्यार दिया। लेकिन इन तीनों के अलावा इस फिल्म में एक किरदार और भी था जिसको दर्शकों ने अपना भरपूर प्यार दिया। वो किरदार था इस फिल्म में अनिल कपूर के बेटे का किरदार निभाने वाले उस छोटे से बच्चे का, जो इस फिल्म के जरिए काफी फेमस हो गया। लेकिन दोस्तों, क्या आप जानते हैं इस फिल्म में अनिल कपूर के बेटे का किरदार निभाने वाला वो बच्चा आज कहाँ है, क्या करता है, कैसे दिखता है? अगर आप भी इस बच्चे के बारे में जानना चाहते हैं तो वीडियो के एंड तक बने रहें और साथ ही सुपरहिट फिल्म रिश्ते के लिए आप हमारी वीडियो को लाइक करना ना भूलें। दोस्तों, अनिल कपूर की सुपरहिट फिल्म रिश्ते में अनिल कपूर के बेटे का किरदार निभाने वाले उस बच्चे का असली नाम jibran Khan है। jibran Khan का जन्म 4 दिसंबर 1993 को मुंबई में हुआ। लेकिन आपकी जानकारी के लिए बता दें कि jibran Khan बॉलीवुड के जाने माने एक्टर फिरोज खान के बेटे हैं। तो वहीं इन्होंने अपने करियर की शुरुआत बतौर child actor super film बड़े दिलवाला से की थी, जिसमें लीड रोल सुनील शेट्टी निभाते हुए नजर आए। इसके अलावा ये क्योंकि मैं झूठ नहीं बोलता फिल्म में गोविंदा के साथ भी नजर आए। लेकिन इनको खास पहचान मिली बॉलीवुड इंडस्ट्री की super duper hit film Kabhi Khushi Kabhie Gham से, जिसमें इन्होंने काजोल और शाहरुख खान के बेटे का किरदार निभाकर हर किसी का दिल जीत लिया और आज भी ये इसी फिल्म के जरिए जाने जाते हैं। इस फिल्म में इनका किरदार देखने लायक था, जिसमें इनकी एक्टिंग बड़ी लाजवाब थी। इनको सुपर डुपर हिट फिल्म रिश्ते में काम करने का मौका मिला था, जिसमें इन्होंने अनिल कपूर और करिश्मा कपूर के बेटे का किरदार निभाकर हर किसी का दिल जीत लिया। जिब्रान अपने बचपन में काफी ज्यादा कमाल का अभिनय करते हुए नजर आते थे, जिनको दर्शक आज भी खूब पसंद करते हैं और इन्हीं फिल्मों की वजह से दर्शक आज भी इनके फैन हैं। आज भी इनके लाखों करोड़ों चाहने वाले देखने को मिल जाते हैं। लेकिन अपनी पढ़ाई के चलते jibran Khan ने बॉलीवुड इंडस्ट्री से दूरियां बना ली और अब jibran Khan पहले से ज़्यादा बदल चुके हैं और अब पहले से ज़्यादा हैंडसम भी हो चुके हैं, जैसा कि इनकी तस्वीरों में आप देख सकते हो। हाल ही में इन्होंने अपनी पढ़ाई पूरी की है और अब एक बार फिर से ये बॉलीवुड इंडस्ट्री में धाक जमाने के लिए स्ट्रगल कर रहे हैं। तो दोस्तों, आप सभी को jibran Khan की कौन सी फिल्म सबसे ज़्यादा पसंद आई, आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। साथ ही बॉलीवुड से जुड़ी और भी खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।